गाइस ये जो सामने वाला भीड़ देख रहे हैं ना, यहाँ पे गार्ड साहब खड़े हैं और ये गेट इतना आलीशान सा आप लोग देख रहे हैं। और यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है जलसा। तो गाइस आप लोगों को बता दें यही है Amitabh Bachchan Ji Ka Ghar Mumbai वाला। जी हाँ गाइस, आप लोगों को बता दें अमिताभ बच्चन जी इसी घर में रहते हैं। यहाँ पे देख रहे हैं धीरे धीरे पब्लिक यहाँ पे बढ़ते जा रही है, मतलब क्राउड होते जा रहा है, यहाँ पे भीड़ इकट्ठा होते जा रही है।
कहाँ पे? नहीं, वहाँ नहीं, कभी नहीं, वहाँ किसी दिन भी नहीं हो सकते हो
यही है Amitabh Bachchan Ji का घर।
भाई। जहाँ पे हो ना, जहाँ पे हो ना, सबसे परफेक्ट जगह हो।
आप लोगों को बता दें जलसा अपार्टमेंट, यहीं पे अमिताभ बच्चन जी रहते हैं। और आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मिलने के लिए आ चुके हैं काफ़ी सारे लोग जो कि अमिताभ बच्चन जी से संडे के दिन ये बाहर निकलते हैं।
अभी देखना, अभी वहाँ पे रहोगे ना, देख नहीं पाओगे।
गाइस आप लोगों को बता दें अमिताभ बच्चन जी संडे के दिन बाहर निकलते हैं।
यहाँ पे पूरे अच्छे से देख लोगे।
और आप लोग देखिए यही है जलसा अपार्टमेंट।
हर संडे आता ना।
और ये देख सकते हैं गेट काफ़ी बड़ा है जो कि वुडन का ये गेट है।
अगले संडे को मैं गलती से मैं सोचा आगे, हाँ 5:30 बजे के बाद।
आप लोगों को बता दें कि हर संडे को अमिताभ बच्चन जी बाहर निकलते हैं अपने इसी जलसा अपार्टमेंट में से। जी हाँ गाइस, आप लोगों को बता दें सभी लोगों से मिलते हैं, सभी लोगों को हाय हेलो करते हैं।
अगले संडे को मैं सोचा कि आगे अच्छा क्लिप मिल जाएगा, अच्छा वीडियो मिल जाएगा, गया कुछ नहीं मिला, हाथ तक का नहीं मिला।
गाइस आप लोग अमिताभ बच्चन जी के फैन होंगे तो कमेंट बॉक्स में बिग फैन जरूर लिखिएगा।
यहाँ से हर हफ्ते अच्छे से ले लेता हूँ।
गाइस आप लोगों को बता दें अमिताभ बच्चन जी मुंबई के जुहू में ये स्थित है इनका बंगलो।
हाँ हर हफ्ते। हाँ तो था यहीं पे थोड़ी 5:30 भी
जी हाँ गाइस, आप लोगों को बता दें अमिताभ बच्चन जी का ये बंगलो मुंबई के जुहू में स्थित है। आप लोग जब गूगल मैप पे सर्च करेंगे जलसा अपार्टमेंट तो आप लोगों को ये देखने को मिल जाएगा।
3-4 हफ्ते नहीं निकला था।
गाइस आप लोगों को बता दें यहाँ पे देख सकते हैं गार्ड साहब खड़े हैं और पूरी क्राउड बढ़ते जा रही है।
हाँ तबीयत भी खराब था ना, शूटिंग चल रहा था।
तो मतलब आप लोगों को बता दें आज के दिन ये निकलने वाले हैं, लेकिन आप लोगों को बता दें यहाँ पे हर रोज नहीं निकलते, सिर्फ संडे संडे को निकलते। आप लोग देख सकते हैं ये बंगलो पूरा उन्हीं का है और इस बंगलों की कीमत ना कम से कम 500 करोड़ रुपए है। जी हाँ गाइस, आप लोगों को बता दें जो कि मुंबई के जुहू एकदम तारा रोड पे ही स्थित है, आप लोग देख सकते हैं। और यहाँ पे लेडीज से लेके जेंट्स, मतलब 5 साल से लगाए 50 साल के लोग भी खड़े हैं यहाँ पे। तो गाइस आप लोगों को बता दें अमिताभ बच्चन जी ने प्यार से ये मतलब पैसा तो पैसा कमाए लेकिन प्यार भी बहुत कमाए हैं। आप लोग देख सकते हैं इनकी फैन फॉलोइंग काफ़ी ज़्यादा है। तो गाइस यहीं पे अमिताभ बच्चन जी के डेट ऑफ बर्थडे की बात करें तो इनका बर्थडे 11 अक्टूबर को है। जी हाँ गाइस, 11 अक्टूबर 1942 में इनका जन्म हुआ है, जो कि आज के डेट में ये 81 साल के कंप्लीट हो चुके हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे पूरा गेट को हम जूम करके दिखा रहे हैं और वहाँ पे देखिए लिखा हुआ है जलसा। तो गाइस आप लोगों को बता दें 81 साल की उम्र में भी आज के टाइम में भी ये बाहर निकलते, सभी लोगों से मिलते हैं हर संडे के दिन। गाइस यहीं पे आप लोगों को बता दें ये जो आप लोग जलसा देख रहे हैं ना, इसी के पीछे इनका और भी बंगलो है जो कि आप लोगों को देखने को मुंबई के जुहू में आएंगे ना तो काफ़ी सारे सेलिब्रिटी अभिनेता अभिनेत्रियों का घर देखने को मिलेगा।
5 तारीख को उनका बर्थडे था ना, जितेंद्र का। जितेंद्र का नहीं देखा?
आप लोगों को बता दें महानायक इन्हीं को ही कहा जाता है, अमिताभ बच्चन जी को ही।
जितेंद्र हीरो को जानते हैं?
गाइस यहीं पे आप लोगों को बता दे Amitabh Bachchan ji जितना ये मूवी से कमाई करते हैं उससे कई गुना ज़्यादा ये ब्रांड एंडोर्समेंट से कमाई करते हैं।
पीछे है। हाँ,
मतलब आप लोगों को बता दे कि किसी भी कंपनी का प्रचार करते हैं ना, तो ये मूवी से कई गुना ज़्यादा उससे कमाई कर लेते हैं।
हम लोग तो मिल के आए हैं। हाँ, वीडियो भी डाले हैं।
गाइस यहीं पे आप लोगों को बता दे Amitabh Bachchan ji की कार कलेक्शन काफ़ी अच्छी है।
फोटो क्या है ना, लेडीज लोग थी ना, लेडीज लोग लिए और 81 साल के हो गए हैं, तो वो थोड़ा सा
मतलब इनके पास ना काफ़ी महंगी महंगी कार है और आप लोगों को बताते हैं। तो सबसे पहले इनके नंबर 1 पे बात करें तो इनके पास रॉल्स रॉयल है और यहीं पे रेंज रोवर है, मर्सिडीज है, BMW है, ओडी है।
अभी टाइम है। बर्थडे तो रोज ना किसी ना किसी का रहता है।
लग्जरी कार को इनके पास भंडार भरा हुआ है। जी हाँ गाइस, आप लोगों को बता दें इनके पास काफ़ी लग्जरी लग्जरी कार देखने को मिलती है जिसमें हमेशा ये घुमा करते हैं।
रोज, हाँ, हर रोज किसी ना किसी, कम एक्टर है क्या, बहुत एक्टर लोग हैं, किसी ना किसी का होता ही है।
लेकिन इनकी फेवरेट कार रेंज रोवर है जिसमें हमेशा ये देखने को मिलते हैं।
2 अप्रैल को बहुत सारे लोगों का था, कपिल शर्मा सर का था, बहुत सारे लोगों का था।
गाइस यहीं पे आप लोगों को बता दें Amitabh Bachchan ji का ये जो घर देख रहे हैं ना, इसी घर में Amitabh Bachchan ji, अभिषेक बच्चन जी, ऐश्वर्या राय सभी लोग अपने पूरे फैमिली के साथ इसी में रहते हैं।
हाँ, यहाँ पे तो थे हम बहुत टाइम थे, यहाँ का भी वीडियो डाले।
और इनका एक पीछे वाला जो बंगलो है वहाँ पे भी पूरी फैमिली इनकी रहती है। तो गाइस आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे गार्ड साहब लोग काफ़ी ज़्यादा एक्टिव हैं जो कि यहाँ पे किसी को आगे नहीं आने दे रहे हैं। तो गाइस आप लोगों को बता दें Amitabh Bachchan ji को तो आप लोग जानते ही हैं और इनकी कौन सी मूवी आपकी फेवरेट है कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा।
ये देखो दादा को, इनको देखो,
अमिताभ बच्चन जी के बेटे अभिषेक बच्चन है, उनकी बहू ऐश्वर्या राय है। तो गाइस आप लोगों को बताइए तीनों लोगों के किरदार की बात करें तो सबसे ज़्यादा अच्छा कौन लगता है, सबसे ज़्यादा एक्टिंग किसकी अच्छी लगती है, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
अभी आने को 1 घंटा टाइम।
ये Amitabh Bachchan ji का मैं घर दिखाने की कोशिश किया, आप लोगों को शायद अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। हम सभी हीरो का घर दिखाते हैं।